मैं एक कश्मीरी पंडित हूँ भारतियता की भावना का सच्चे मन से विश्वास करने वाला इस देश का एक शांती पूरुन अहिंसक धर्म निर्पेक शिक्षित कानून का आदर करने वाला देशभक्त नागरिक 26 साल पहले आज ही के दिन मुझे अपने घर से बेघर कर दिया गया ये मेरी कहानी है 1999 के शरद रितू के आते आते कश्मीर में आतंक वादियों का बूल बाला था राज़ सरकार ने अपनी सभी जिम्मेदारियों का त्याब कर दिया था और किसी प्रगार का कोई परशासर नहीं रह गया था आतंकियों के फर्मानों ने कश्मीर घाटी को अपने लपेटे में ले लिया था ऐसा लगता था जैसे भारती होना मानो एक गाली हो आतंकवादी हिटलिस जारी करने में लगे हुए थे हर वो शक्स जो भारत समर्थक था उसे मुख्बिर करा दिया जाता था उसको मारना जिहाद था और पुर्ने भी प्रमुक कश्मीरी पंडितों को पहले सी निशाना बना कर मारा जा रहा था सामाजिक कारेकरता टिकालाल टपलू को सरयाम दिंदहारे श्रिनगर में मारा गया निलकंट गंजू को करनगर में मार दिया गया और उनका शव सडक पर कई घंटों तक पड़ा रहा वकील प्रेमनाथ भट की पेरहमी से डक्षिन कश्मीर के अनंतनाक शेतर में हत्या की गई अंगिनत अज्यात पंडितों की निर्म मत्याएं की गई संदेश स्पष्ट था चार जनवरी 1990 को आफ़ताब समाचार पत्र में हिजबल मुझाईदिन ने प्रेस विग्यक्ति प्रकाशित करके सबी हिंदों से घाटी छोडने के लिए कहा एक अन्य समाचार पत्र अलसाफा में भी यही प्रेस विग्यक्ति चपी जल्दी यही नोटिस कश्मीरी पंडितों के घरों के दर्वाजे पर चिपका दिये गए 19 जनवरी 1990 के उस दुर भाग गे पुरून रात में कश्मीर को ऐसा ग्रहन लगा मानों अंधेरे ने प्रकाश को अपने आपोश में निगल लिया हो कश्मीर के हर कोने से हर नुकट से, हर सडक से, हर बाजार, हर गाउं से ऐसी आवाज बुलंद हुई जो पंडितों के लिए मौत का संदिश था हजारों लाखों का हजूम कश्मीर की सडकों पर उतर कर जहरीले नारों में उद्विश कर रहा था जो पहले कभी नी सुना था ना देखा गया था पूरे कश्मीर में मस्जिदों से गोशना की जा रही थी कि कश्मीर पाकिस्तान बनेगा मुझाईदिनों की परशंसा में चारों तरफ गुंगान किये जा रहा था बीड में खुले दोर पर बन्दु के लहराय जा रही थी जागो जागो सुबा हुई रूस ने बाजी हारी है हिंद पे लरजाटारी है अब कश्मीर की बारी है बार बार ये गाना मस्जिदों से चलाया गया अगर कश्मीर में रहना है अल्लाव अक्बर कहना होगा ऐ जालिमों ऐ काफिरों कश्मीर हमारा चोड़ दो इन नारों का सिलसला मानो थमने का नाम नहीं ले रहा था एक बंद होता था तो दूसरा शुख हो जाता था इनी नारों में एक नारा था कश्मीर बनेगा पाकिस्तान पंदित आग्मियों के बगएर पर पंदित ओरतों के साथ इनारा बार बार और जोर जोर से दोराया गया अब हमारे ड़र ने एक नया रूक ले लिया था परिवारों ने महिलाओं को स्टोर रूम में छुपा दिया ये कहने की जरूरत नहीं कि जब भीड हमला करे तो वो स्वैम को आग लगा ले उस रात के डर का कोई सानी नहीं मायूसी का एक ऐसा आलम था जिसका कोई अंत नहीं दिख रहा था संदेश स्पष्ट और तील था रलिव गलिव या त्वलिव या त्वलिव या तो हमारे साथ मिल जाओ या मर जाओ या भाग जाओ कोई ऐसा गाओं महला गली या जगा नहीं थी जाहां इन नारों का शोर ना हो अधिकांश कश्मीरी पंडितों ने इन विपरीत परिस्थितियों में वो जो कुछ भी उनके साथ सामान और जान बचाने के लिए हो सकता था किया और किसी तरहां जान और मान बचाकर ट्रकों के तरपाल में छुपकर पसों आम किराए की टेक्सी बरकर भाग गए 19 जनवरी 1990 के बाद के दिनों में कश्मीरी पंडितों का अठले आम शुरू हो गया और कश्मीरी पंडितों पर अत्याचार की इंतिया होने लगी थी बांधी पुरा में शिक्षिका गिरे राज टिक्कू की गैंग रेप के बाद हत्या की गई इस तरह की सैंक्डों खबरे आम हो रही थी इस पर पूरी किताबे लिखी जा सकती है कि किस परकार से लोग आतंक वादियों से परताडित हो रहे थे और किस तरह प्रशासन मूख दर्शक बनकर कश्मीरी पंडितों पर हो रहे अत्याचारों को अंदेखा कर रहा था 1991 तक ज़्यादा तर पंडित खाटी से पलाइन कर गए और उने जम्मू के दुर्गम स्थानों में कांटों वाँ धूल भरे टेंट शिवरों में रखा गया साथ हजार से ज़्यादा परिवारों ने पलाइन किया और उनको ऐसे शिवरों में रखा गया जहां शौचाले जैसी मूल भुछ सुगधाय में नहीं थी एक परिवार को एक टेंट अलॉट किया गया जिसमें दस दस से कभी कभी साथ ही सोते थे निच्टा का नितान दभाव था इन शिवरों में काफी बड़ी तादाद में बिमारी से मौतें भी हुई ज्यादातर मौतें सांप के काटने और अत्यादिक गर्मी के कारण हुई कश्मीरी पंडितों को मरने के लिए छोड़ दिया गया था पंडितों के हजारों घरों सैंक्डों मंदिरों को जला दिया गया और जमीन में ढहा दिया गया था ये सब एक बहुत सांसकर्टिक धर्म निर्पेश भारत में हो रहा था जो पंडितों की छोटी संख्या अभी भी खाड़ी में रह रही थी उनके साथ नरसनहार किये गए थे आतर्कवादियों ने दो महिने के बच्चों को भी नहीं बखशा पंडित के पूरे पूरे गाउं को साफ कर दिया गया आज तक एक भी वेक्ति को दोशी करार नहीं दिया गया हजारों पंडितों की हत्यावा नरसनहार की सजा तो जूद की कोड़ी है किसी ने इस नरसनहार और पणायन पर कोई इस परकार की चिंता प्रदश्च नहीं की हमारे घर सूने पड़े है मंदिर अपित्र है सब कुछ डेहने को है 26 साल के बाद आज भी जम्मू के बाहरी इराके में अपने देश में शर्णार्थी के रूप में कश्मीरी पंडित अभी भी शर्णार्थी शिवरों में रहते हैं और जहां उन्हें ज्यादा सहायता भी नहीं दी जा रही है आज की सोशल मीडिया की पीड़ी में जब दुनिया में करीबी बढ़ रही है और लगबख सब कुछ उंगली की टिप पर उपलब्ध हो रहा है अब भी हमारे अपने देश के नागरिकों की उनके अपने देश में ही दुरदशा बनी रहती है और उने उनके हाल पर यूँ ही छोड़ दिया जाता है इस सब के बावजूद है मैं आज भी उमीद करता हूँ कि हमारे साथ इनसाफ हो जैहिंद